Final, finally, finalise, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है इंटरव्यू का, जिसमें कई सारे लोग फंस जाते हैं कंफ्यूजन की वजह से कि फाइनल, finally और फाइनलाइज में डिफरेंस क्या होता है। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम बेसिकली यही देखने वाले हैं कि इन तीनों का डिफरेंस क्या होता है और तीनों का यूसेज क्या होता है डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो में। तो let's begin. Hi guys, welcome back to the channel TheCoders TV. तो लास्ट की वीडियो में बेसिकली हमने ये कवर किया था कि हम ट्राई ब्लॉक और finally block इन सब के साथ में हम सिस्टम डॉट एग्जिट को अगर लगाते हैं तो बेसिकली हमारा क्या जो है देखने को मिलता है। तो जिसमें हमने ये देखा था कि सिस्टम डॉट एग्जिट स्टेटमेंट जो होता है वो तुम्हारा finally block को डोमिनेट कर देता है और बिना उसको एग्जीक्यूट किए निकल जाता है। तो I hope तुम लोगों को वो वीडियो पसंद आई होगी। अगर वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो प्लीज़ वो वीडियो जाके देखना और वो वीडियो कैसी लगी इस कमेंट सेक्शन में ये चीज़ बता सकते हो। अब आज की वीडियो में बेसिकली हम बात करने वाले हैं फाइनल, finally और फाइनलाइज के बारे में डिफरेंस। ठीक है, तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन बन जाता है जहां पर बंदा ये पूछता है कि डिफरेंस बताओ फाइनल, finally और फाइनलाइज के बीच में, और इसको कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, मतलब इसका यूजेज क्या होता है। ठीक है, तो ये तीनों कॉन्सेप्ट जो है आपस में अपने आप में बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक से आते हैं। फाइनल कीवर्ड बेसिकली तुम्हारा OOPS से आता है, finally कीवर्ड बेसिकली जैसा कि हम लोग पढ़ते आ रहे हैं Exception Handling से आता है, फाइनलाइज जो मेथड होता है वो तुम्हारा गार्बेज कलेक्शन से आता है। तो आज हम लोग यही समझने वाले हैं कि इन तीनों में बेसिकली डिफरेंस क्या है। ठीक है, तो देखो सिंपल सा डिफरेंस अगर हम यहाँ पर समझें, देखो ये हमारा क्या है, फाइनल है। ठीक है, अब अगर फाइनल की अगर हम बात करें तो फाइनल क्या होता है, फाइनल कीवर्ड होता है। ठीक है, फाइनल क्या होता है, कीवर्ड होता है। finally क्या होता है, finally एक ब्लॉक होता है। ठीक है, और फाइनलाइज क्या होता है, फाइनलाइज एक मेथड होता है। ठीक है, सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यही बन जाता है कि ये तीनों एक्चुअली में होते क्या हैं। ठीक है, तो फाइनल क्या होता है, कीवर्ड होता है। finally क्या होता है, एक ब्लॉक होता है। फाइनलाइज क्या होता है, एक मेथड होता है। ठीक है, सिंपल। आज की वीडियो बेसिकली थ्योरी होने वाली है क्योंकि finally फाइनल कीवर्ड को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं अपनी OOPS की सीरीज में, और finally कीवर्ड को भी हम डिस्कस कर चुके हैं अपनी वाली करंट Exception Handling की सीरीज में। और ये जो फाइनल फाइनलाइज है ये गार्बेज कलेक्शन से आता है, तो इसका कोडिंग पार्ट हम टोटली पूरा उसी में समझेंगे। तो अभी खाली थ्योरी समझने वाले हैं थोड़ी सी। ठीक है, अब उसके बाद आता है finally कीवर्ड। अब ये जो हमारा finally कीवर्ड होता है ये किस किस चीज़ों पर एप्लीकेबल होता है। फाइनल कीवर्ड को बेसिकली हम क्लास के साथ लगा सकते हैं। ठीक है, हम उसको वेरिएबल के साथ लगा सकते हैं, ठीक है, और हम उसको मेथड के साथ लगा सकते हैं। अब जो लोग फाइनल के बारे में पढ़ चुके हैं वो लोग जानते होंगे कि फाइनल वेरिएबल को हम क्लास के साथ लगा सकते हैं ताकि हम क्लास को फाइनल बना सकें और उसका चाइल्ड क्रिएशन को स्टॉप कर सकें, मतलब उस उस क्लास का पर्टिकुलर चाइल्ड बनवाने से रोक सकें, ठीक है। तो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये वाली चीज़, सारी चीज़ें हम यहाँ पर नहीं बोलने वाले हैं कि कैसे क्लास को उसका चाइल्ड अवॉइड करते हैं क्रिएट करने से, वो सब पूरा फाइनल की चीज़ें हैं, ठीक है। हम खाली इसमें ऊपर ऊपर से चीज़ें देखने वाले हैं कि बेसिकली डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो फाइनल क्या है, एक कीवर्ड है, किस किस जगह अप्लाई होता है, क्लास पे अप्लाई होता है, वेरिएबल पे अप्लाई होता है, मेथड पे अप्लाई होता है, ठीक है। उसके बाद finally क्या होता है, finally तुम्हारा एक क्या होता है, ब्लॉक होता है, ठीक है। तो बेसिकली इसका यूज़ क्या होता है, देखो जैसे फाइनल कीवर्ड का हमने यूज़ पढ़ा, उसका यूज़ क्या होता है, हम क्लास को फाइनल बना सकते हैं, हम वेरिएबल को फाइनल बना सकते हैं, मेथड को फाइनल बना सकते हैं। वैसे finally block का यूज़ क्या होता है, finally block का यूज़ ये होता है कि रिसोर्स क्लीनअप कोड इसमें रखा जाता है, ठीक है, रिसोर्स क्लीनअप कोड, ठीक है, रिसोर्स क्लीनअप कोड इसमें रखा जाता है। तो ये finally block का यूज़ होता है, ठीक है। अब इसके बाद फाइनलाइज का यूज़ क्या होता है, फाइनलाइज क्या है, पहली बात तो एक मेथड होता है और finally एक ब्लॉक होता है, ठीक है। फाइनलाइज एक मेथड होता है। फाइनलाइज जो एक मेथड होता है बेसिकली उसको अगर हम तुम लोग देखो यहाँ पर हमारी ये सारी चीज़ें वैसे इधर PPT में भी लिखी हुई है, ठीक है। तो फाइनलाइज मेथड को बेसिकली इन्वोक करता है गार्बेज कलेक्टर, ठीक है। This method invoked automatically by garbage collector, invoked automatically by garbage collector है। गार्बेज कलेक्टर इसको इन्वोक करता है to destroy the objects, to destroy the objects. यही चीज देखो यहाँ लिखी है, to destroy an object provide clean up activities, ठीक है। तो बेसिकली थोड़ा सा सिमिलर जैसा ही है अपने finally से, लेकिन finally क्या है, finally एक ब्लॉक है, फाइनलाइज क्या है, एक मेथड है, ठीक है। तो I hope ये चीज़ तुम लोगों को क्लियर हुई होगी कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है बेसिकली, ठीक है। अब इसके बाद बात आती है तुम्हारा ये फाइनल finally फाइनलाइज हो गया। इसके बाद तुम्हारी बात ये आती है कि जो तुम्हारा ये फाइनल कीवर्ड है ये बेसिकली कौन से कॉन्सेप्ट्स में आता है, OOPS के कॉन्सेप्ट्स में आता है। हमने अपनी OOPS की सीरीज में डिस्कस किया है, ठीक है। finally जो तुम्हारा ब्लॉक है ये तुम्हारा कौन से कॉन्सेप्ट में आता है, ये तुम्हारा Exception Handling के कॉन्सेप्ट में आता है, ठीक है। और ये जो तुम्हारा फाइनलाइज मेथड है ये किस कॉन्सेप्ट में आता है, गार्बेज कलेक्शन के कॉन्सेप्ट में आता है, जो हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया है अभी, लेकिन हम लोग आगे इसको समझेंगे। तो ये तुम्हारा गार्बेज कलेक्शन में आता है। तो ये तो इसके कुछ एडवांटेजेस हो गए, ठीक है।
अब इसके बाद देखो, अब अगर हम फाइनल finally फाइनलाइज यहाँ पर एक एक पॉइंट सबके बारे में लिखा हुआ है। देखो फाइनल के बारे में क्या पॉइंट्स लिखा हुआ है, देखो अगर कोई क्लास फाइनल हो जाती है, अगर कोई क्लास लेट सपोज कोई क्लास लेट सपोज फाइनल हो जाती है तो उस क्लास का चाइल्ड नहीं बन सकता। Final is the modifier applicable for classes methods and variable. If if a class declared as a final then child creation is not possible. मतलब अगर कोई क्लास फाइनल बन जाती है तो उस क्लास का चाइल्ड क्रिएशन पॉसिबल नहीं होगा। अगर कोई वेरिएबल मान लो फाइनल बन जाता है like this, if variable declared as a final then reassignment is not possible. ठीक है, ये सब चीज़ें हम लोग देखो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, अगर समझ नहीं आ रहा किसी को कोई नया, हम यहाँ पर कोड नहीं करने वाले हैं कुछ भी बताने के लिए, सिर्फ हम नॉर्मली वर्बली डिस्कशन कर रहे हैं कि डिफरेंस क्या है। बाकी ये सारी चीज़ें हमारी फाइनल के बारे में OOPS में ऑलरेडी डिस्कस हो गया है। ठीक है, तो अगर वेरिएबल को हम फाइनल बना देते हैं तो उस वेरिएबल का रीअसाइनमेंट नहीं हो पाएगा। ठीक है, अब अगर मेथड की बात करें, अगर हम मेथड को फाइनल बना देते हैं तो उस मेथड को कोई ओवरराइड नहीं कर पाएगा उसकी चाइल्ड क्लासेस। ठीक है, लेट सपोज अगर तुम्हारी कोई क्लास है, तुम्हारी कोई नॉर्मल क्लास है, वो फाइनल क्लास नहीं है। ठीक है, लेट सपोज कि तुम्हारी ऐसे कोई यहाँ पर क्लास बनी हुई है पेरेंट, ठीक है, और उसके अंदर कोई फाइनल मेथड बना हुआ है लाइक फाइनल वॉइड एम वन, ठीक है, इस तरह से। ठीक है, और कल को मान लो कोई चाइल्ड क्लास आती है इस तरह से और वो एक्सटेंड कर लेती है पेरेंट को, तो वो इस पर्टिकुलर मेथड को ओवरराइड नहीं कर सकती। मेथड तो इसको इनहेरिटेंस के तौर पे यहाँ पर मिल जाएगा, लेकिन वो उसको ओवरराइड करके कुछ अपना चेंजेस नहीं कर सकती है। तो ये बेसिकली पूरा कहने का मतलब था। ये भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, अपनी OOPS की सीरीज में सब कुछ डिस्कस किया है। ठीक है, अब उसके बाद हमने क्या देखा finally के बारे में। finally क्या है? finally एक ब्लॉक है। ठीक है, finally क्या होता है? finally एक ऐसा ब्लॉक होता है। ठीक है, finally एक ऐसा ब्लॉक होता है, ये भी ऑलरेडी हमारी OOPS की सीरीज में हम डिस्कस कर, सॉरी Exception Handling की सीरीज में अभी डिस्कस करके आए हैं जस्ट। ठीक है, finally एक ब्लॉक होता है जो कि try-catch के साथ एसोसिएट रहता है, मतलब finally कभी भी ऐसे अकेला नहीं रहेगा। ठीक है, finally हमेशा try-catch के साथ में रहता है। ठीक है, जैसे कि लेट सपोज ये तुम्हारा ट्राई है, ट्राई के अंदर तुम्हारा कैसा कोड होता है? रिस्की कोड होता है। ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ट्राई के अंदर तुम्हारा रिस्की कोड होता है और कैच ब्लॉक के अंदर तुम्हारा कैसा कौन, कौन सा कोड होता है? हैंडलिंग कोड होता है। कौन सा हैंडलिंग कोड? अगर कोई एक्सेप्शन मान लो तुम्हारी ट्राई ब्लॉक के अंदर आ जाती है तो उस एक्सेप्शन को हैंडल करने के लिए यहाँ पर कैच ब्लॉक का यूज़ होता है, तो इसीलिए यहाँ पर उसका हैंडलिंग कोड लिखते हैं। अब इसके बाद तुम्हारा आता है finally block. ये देखो ब्लॉक है, ठीक है, मेथड अलग होता है, फाइनलाइज मेथड अलग होता है। फाइनल, फाइन, finally block के अंदर हम कौन सा कोड लिखते हैं? क्लीन अप कोड। ठीक है, क्लीन अप कोड लिखते हैं। ठीक है, और finally block के बारे में क्या होता है कि finally block का एग्जीक्यूट होना तो कंपलसरी होता है Java में। ये हम ऑलरेडी अपनी लास्ट के वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं, जब हमने finally block का कॉम्बिनेशन देखा था रिटर्न स्टेटमेंट के साथ, और जब हमने finally block का कॉम्बिनेशन देखा था state, system dot exit statement के साथ। तो I hope तुम लोगों को वो वीडियो समझ में आई होगी। ठीक है, अब उसके बाद हमने ये देख लिया तुम्हारा finally block के बारे में। इसके बाद क्या होता है, raised and whether handle और नॉट। तो बेसिकली इसका मतलब यही है कि finally block तुम्हारा हर बार एग्जीक्यूट होगा, it will execute, it will always execute, ठीक है, it will always execute whether exception came और not, whether exception came और not, whether exception come और नॉट, ठीक है। एक्सेप्शन तुम्हारी ट्राई ब्लॉक के अंदर आए या तो ना आए, लेकिन finally block का एग्जीक्यूट होना कंपलसरी होता है, ठीक है, ये हमने समझा था। अब इसके बाद बात आता है तुम्हारा फाइनलाइज मेथड के ऊपर, ठीक है। Finalize is a method always invoked by garbage collector just before destroying an object to perform clean up activities, ठीक है। अब इसके कहने का मतलब क्या है, finally नाम का एक तुम्हारा मेथड होता है, ठीक है। लेट सपोज finally नाम का इस तरीके से कोई मेथड है, ठीक है, finally नाम का इस तरीके से कोई मेथड है। इसके अंदर कैसा कोड लिखा हुआ है, इसके अंदर भी कुछ जो है, अ, object deallocation, अ, memory de, memory deallocation code लिखा हुआ है, ठीक है, memory deallocation code, memory deallocation code. कैसी memory deallocation code? Let suppose अगर तुमने कोई ऑब्जेक्ट अपने कोड में बनाया है तो वो ऑब्जेक्ट मेमोरी में जा करके स्पेस लेगा ना, मेमोरी है लेट सपोज ये तुम्हारी, तो वो ऑब्जेक्ट मेमोरी में जा करके स्पेस लेगा। तो इस ऑब्जेक्ट जब काम तुम्हारा हो जाएगा पूरे प्रोग्राम का, तो इस ऑब्जेक्ट को डी एलोकेट करने के लिए, मतलब मेमोरी को फ्री करने के लिए, ये हम finally, अ, मेथड का यूज़ कर सकते हैं। और तुम देख लो ये तुम्हारा क्या है, finally block है, ये तुम्हारा पूरा क्या है, finally block है, और ये तुम्हारा पूरा क्या है, finally मेथड है, ठीक है। अब बात आती है finally मेथड को इन्वोक कौन करता है। तो देखो Java में एक रूल होता है, गार्बेज कलेक्टर नाम का एक कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। एक कैसा कॉन्सेप्ट होता है, गार्बेज कलेक्टर, ठीक है, गार्बेज कलेक्टर नाम का एक कॉन्सेप्ट होता है। गार्बेज कलेक्टर लेट सपोज ये होता है, ठीक है। गार्बेज कलेक्टर Java में ये इनबिल्ट, मतलब एक, एक तरीके का ये बिहाइंड द सीन वाला हम तुम्हें चीज़ बता रहे हैं कि इंटरनली क्या होता है। गार्बेज कलेक्टर नाम की एक एल्गोरिदम होती है जो कि तुम्हारी समय समय पे आ करके तुम्हारे प्रोग्राम में ये चेक करती है कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो, अ, फालतू की मेमोरी खा रही हैं, जिनको हमें डीएलोकेट करना है, ठीक है, मेमोरी को रिलीज करना है। लेट सपोज तुमने अपने Java प्रोग्राम कोई बनाया, उस Java प्रोग्राम में तुमने एक अपनी, अ, वेरिएबल बनाया ए इक्वल्स टू टेन, तो मेमोरी में ये तुम्हारा ए इक्वल्स टू टेन बना होगा। फिर तुमने बनाया बी इक्वल्स टू ट्वेंटी, और लेट सपोज तुमने एक स्ट्रिंग बनाई, अ, TheCoders TV इस तरह से, ठीक है। अब लेट सपोज तुम्हारा काम पूरा एग्जीक्यूट हो गया, तुम्हारा जो वर्क था तुम्हारे प्रोग्राम का वो पूरा खत्म हो गया, तो गार्बेज कलेक्टर लास्ट में जब तुम्हारे प्रोग्राम में चेक करने आएगा वो मेमोरी में चेक करेगा।
ठीक है, वो ये चेक करेगा मेमोरी में कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका काम खत्म हो गया, जिनका कोई यूज़ नहीं है, उसको हटा दो। वो देखेगा कि भाई ए वेरिएबल का काम खत्म हो गया, ये फालतू में मेमोरी खा रहा है, इसको रिलीज़ कर देते हैं ताकि मेमोरी फ्री हो जाए, इसको हटा दिया। सिमिलरली कर इसी तरीके से वो सारी वो चीज़ें हटा देगा जिसका तुम्हारे प्रोग्राम में कोई यूज़ नहीं होगा। कहाँ से हटा देगा? मेमोरी से हटा देगा, ताकि मेमोरी क्या हो जाए, फ्री हो जाए। ठीक है, तो ये बेसिकली गार्बेज कलेक्टर का काम होता है। अब गार्बेज कलेक्टर को इन्वोक कौन करता है? गार्बेज कलेक्टर इन्वोक्स ऑटोमेटिकली। ठीक है, ये अपने आप आता है कुछ कुछ समय बाद। ठीक है, वो सब बैकएंड की चीज़ें हैं, वो जानने से मतलब नहीं है हमें। इन्वोक्स ऑटोमेटिकली। अब देखो सी प्लस प्लस में ऐसा ही एक सिमिलर कॉन्सेप्ट होता है डिस्ट्रक्टर का। ठीक है, सी प्लस प्लस में डिस्ट्रक्टर का कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम ऐसे टिल्डे साइन से बनाते हैं। लेट सपोज जैसे हम कंस्ट्रक्टर बनाते हैं तो वैसे ही हमारा एक डिस्ट्रक्टर बनता है, उसका ये सिंबल होता है। ठीक है, तो वो हम सी प्लस प्लस की बात नहीं करेंगे क्योंकि सी प्लस प्लस तो हमें भी नहीं आती है, सिंपल सी बात है। ठीक है, तो यहाँ पर अब गार्बेज कलेक्टर इन्वोक्स ऑटोमेटिकली, लेकिन एक तरीका और भी होता है, अगर तुम्हें गार्बेज कलेक्टर को एक्सप्लिसिटली कॉल करना हो, वो तरीका क्या होता है, सिस्टम नाम की एक क्लास होती है, हमें पता है, उसके अंदर एक रखा स्टैटिक मेथड होता है जीसी, सिस्टम डॉट जीसी। ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ, हम लोग कॉल कर रहे हैं एक गार्बेज जीसी मेथड को, जीसी स्टैटिक मेथड को, जो कि तुम्हारा किस क्लास में है, सिस्टम क्लास में। तो ये मतलब इसका मतलब क्या हो गया कि calling static method which is calling static GC method, calling static GC method using system class. ठीक है, यूजिंग सिस्टम क्लास। तो दो तरीके होते हैं बेसिकली गार्बेज कलेक्टर को आने के लिए। एक तरीका होता है इन्वोक्स ऑटोमेटिकली, वो कुछ कुछ समय बाद खुद से आ जाएगा चेक करने के लिए। अगर तुम्हें मान लो एक्सप्लिसिटली उसको खुद कॉल करना है तो तुम किसी भी लाइन पे ये लिख दो सिस्टम डॉट जी सी, तो ये तुम्हारा गार्बेज कलेक्टर आ जाएगा। तो अब देखो ये सारी कहानी गार्बेज कलेक्टर की हम गार्बेज कलेक्टर वाली सीरीज में करेंगे। यहाँ पर हमने थोड़ी सी बस थ्योरी डिस्कस कर ली है। तो आई होप कि तुम लोगों को जो है ये चीज़ समझ में आई होगी कि बेसिकली यहाँ पर garbage collector sorry final finally finalize के बीच में डिफरेंस क्या होता है। ठीक है, और इसमें डिफरेंस क्या होता है, इनका यूसेज क्या होता है, ये एक इंटरव्यू का बहुत ही हॉट क्वेश्चन होता है जिसमें बहुत सारे लोग फंस जाते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी। तुम्हारा एक एक कमेंट हमें मोटिवेट करता है ऐसी और वीडियोस बनाने के लिए। इस वीडियो को शेयर करना और इस वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि सारी मेरी वीडियोस तुम तक पहुंचती रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।
में। Till then keep learning. Shubham Nigam signing off.